ROJGAR JSK में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जो कि जारी की गई है उत्तर प्रदेश पुलिस में कांस्टेबल पोस्ट के लिए, जिसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं ऑफिशियल साइट का लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, जहां से आप नोटिफिकेशन को भी रीड कर सकते हैं और अपने फॉर्म को भी फिल कर सकते हैं। फॉर्म का ऑनलाइन स्टार्ट हो गया है 27 दिसंबर 2023 से, जिसकी लास्ट डेट रहने वाली है 16 जनवरी 2024। वहीं अगर फॉर्म में कोई त्रुटि हो जाती है तो आप 18 जनवरी 2024 को करेक्शन कर सकते हैं। फॉर्म को तीन स्टेप में जो कि आपको फिल करना है। सबसे पहले देखिए अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करेंगे, उसके बाद आपको जब रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करेंगे तो आपको एक एक्टिवेशन कोड मिलेगा, उसके माध्यम से जो है कि फॉर्म को अपने जो है कि एक्टिवेट करेंगे, उसके बाद पेमेंट करेंगे, उसके बाद डॉक्यूमेंट को अपलोड करेंगे। यहाँ पे आपको मल्टीपल ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, जैसे apply online, OTP activation, candidate login, यहाँ से प्रिंट आप प्राप्त कर सकते हैं। अगर किसी कारणवश आप रजिस्ट्रेशन नंबर या प्राप्त नहीं कर पाते हैं, आप भूल जाते हैं, तो आप यहाँ से फॉरगेट। सबसे पहले हम जो है कि यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करेंगे। हमारा फॉर्म ओपन हो चुका है। प्राइमरी स्टेज पहले कंप्लीट करेंगे। सबसे पहले पर्सनल डिटेल को फिल करेंगे। सबसे पहले देखिए आवेदक का पहला नाम, तो क्लास टेंथ के अकॉर्डिंग अपना नेम यहाँ पे फिल कर देंगे। अगर लास्ट नेम है तो आप लास्ट नेम को फिल कर देंगे और यहाँ पे देखिए अपना कंप्लीट नेम को जो कि फिल कर देंगे। जैसा आप फर्स्ट नेम और मिडिल नेम हमने फिल किया है या लास्ट नेम फिल किया है, तो इस तरीके से इसे जो कि फिल कर देंगे। यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ की बात करेंगे तो इस कैलेंडर के माध्यम से आप अपना डेट, मंथ और ईयर जो कि आप सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे देखिए कैलेंडर ओपन हो चुका है और इसके माध्यम से जो है कि अपना डेट ऑफ बर्थ कंप्लीट करेंगे। डेट ऑफ बर्थ फिल करने के बाद यहाँ पे देखिए फादर नेम फिल कर देंगे, जैसे आपके क्लास टेंथ पे हो, यहाँ पे मदर नेम फिल कर देंगे। यहाँ पे जेंडर, जो भी आपका जेंडर हो, मेल फीमेल, उसे सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे मोबाइल नंबर को फिल करेंगे, मोबाइल नंबर को कंफर्म करेंगे। यहाँ पे अपना आधार कार्ड देखिए नंबर फिल करना है आपको 12 डिजिट का। ये मैंडेटरी नहीं है क्योंकि इस पर देखिए स्टार लगा हुआ नहीं हुआ है, अगर आप दे देंगे तो अच्छा रहेगा। यहाँ पे ईमेल आईडी फिल करेंगे, ईमेल आईडी को कंफर्म करेंगे और नेशनलिटी में इंडियन सेलेक्ट कर लेंगे। आगे जो आपको अदर इन्फॉर्मेशन फिल करना है, क्या आप उत्तर प्रदेश के मूल निवासी हैं। सबसे पहले हम अदर स्टेट के लिए बात करेंगे, वो लोग फॉर्म को कैसे अप्लाई करेंगे, उसके बाद उत्तर प्रदेश की बात करेंगे। अगर आप उत्तर प्रदेश के निवासी नहीं हैं, अदर स्टेट से फॉर्म को फिल कर रहे हैं, तो आप यहाँ पे नो वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। अदर स्टेट के कैंडिडेट यहाँ पे नो सेलेक्ट करेंगे। अपने राज्य का नेम जो कि इसमें से सेलेक्ट करेंगे, जिस भी राज्य से आप बिलोंग करते हैं, इस लिस्ट के माध्यम से आप सेलेक्ट कर लेंगे। करने के बाद यहाँ पे देखिए श्रेणी, तो अदर स्टेट के कैंडिडेट जो है कि अगर यूपी में फॉर्म अप्लाई करते हैं तो जनरल में काउंट किए जाएंगे। आप यहाँ पे जनरल सेलेक्ट करेंगे, उन्हें किसी भी तरह का कोई भी रिजर्वेशन का लाभ नहीं मिलेगा, वो सिर्फ जनरल की जो मेरिट बनेगी उसी के बेसिस पे उनका सिलेक्शन होगा। अगर वहीं आप उत्तर प्रदेश के निवासी हैं तो आप यहाँ पे यस कर देंगे। यस करने के बाद यहाँ पे आपसे पूछा गया क्या आप जैसे एस सी एस टी हैं या ओ बी सी हैं या डी एफ एफ है या ई एस एम या एच जी कैटेगरी से आ-, आते हैं, या आप उसका लाभ लेना चाहते हैं आरक्षण का, या आयु में छूट प्राप्त करना चाहते हैं, एज रजिस्ट्रेशन लेना चाहते हैं, तो उस कंडीशन में आप यहाँ पे यस करेंगे। अगर आप यहाँ पे नो करते हैं तो आपको यहाँ पे देखिए श्रेणी में सिर्फ जनरल कैटेगरी ही आएगा, तो आपको हर आपको इस वाले ऑप्शन को यस रखना ही है। जैसे आप यस रखेंगे, यहाँ पे कैटेगरी में देखिए जनरल आएंगे तो जनरल सेलेक्ट कर लेंगे, S C, S T, O B C, W S, तो अपने अकॉर्डिंग। तो आप यहाँ पे जो है कि इस वाले ऑप्शन को यस कर देंगे। आपको यहाँ पे बताना पड़ेगा आप किस कैटेगरी से हैं, तो नीचे जिस तरीके से आप कैटेगरी सेलेक्ट करते हैं उसके अकॉर्डिंग आपको जो है, अ, कास्ट सर्टिफिकेट, जिसे जाति प्रमाण पत्र बोला जाता है, उसे आपको फिल करना होगा। इस, इसे जब यस करेंगे तो आपको यहाँ पे मूल निवास प्रमाण पत्र किसने जो है कि जारी किया गया है, तो आपके मूल निवास पे आपको देखने को मिल जाएगा। जिस अधिकारी ने आपका निवास प्रमाण पत्र जारी किया है, आपके निवास प्रमाण पत्र में सबसे नीचे दाहिने साइड आपको देखने को मिल जाएगा, उसे जो आप सेलेक्ट करेंगे। कब आपका निवास प्रमाण पत्र जारी हुआ था इस कैलेंडर के माध्यम से आप सेलेक्ट कर लेंगे। तो डेट आपका देखिए इस तरीके से मेंशन हो जाना चाहिए। और यहाँ पर देखिए मूल निवास प्रमाण पत्र का संख्या, तो आपको नीचे प्रमाण पत्र क्रमांक आपको दिया होगा, उसे जो है कि आप फिल करेंगे इस तरीके से। जो भी आपका नंबर है उसे जो है कि फिल कर देंगे। मैं फॉर्म को डेमो पर्पस के लिए फिल कर रहा हूँ, आप अपना रियल और एक्चुअल डाटा फिल करें। यहाँ पे देखिए गृह जनपद, तो आपका गृह जनपद जो भी है उसे जो है कि आप सेलेक्ट कर लेंगे इस तरीके से। सेलेक्ट करने के बाद देखिए कैटेगरी, जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जैसे आप जनरल से बिलोंग करते हैं तो आपको देखिए जाति प्रमाण पत्र देने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जनरल का जाति प्रमाण पत्र नहीं होता है। वहीं अगर आप एससी सेलेक्ट करते हैं तो आपको यहाँ पे देखिए जाति प्रमाण पत्र, हम्म, फिल करना है। अगर वहीं एसटी है तो एसटी के हिसाब से आपको फिल करना है। यहाँ पे जो अगर आप ओबीसी हैं तो ओबीसी का जाति प्रमाण पत्र आपको देना है। ईडब्ल्यूएस है तो ईडब्ल्यूएस। तो मैं फॉर्म को ओबीसी कैटेगरी से फिल कर रहा हूँ। तो यहाँ पे ओबीसी वालों के लिए जाति प्रमाण पत्र 1 अप्रैल 2023 के बाद का होना चाहिए। अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर तक का होना चाहिए। या नहीं है तो अभी भी आपके पास समय है, आप 4 से 5 दिन लग रहे हैं, आपका जाति प्रमाण पत्र जारी हो जा रहा है, उसे जो कि आप यूज कर लेंगे। यहाँ पे आप किस अधिकारी ने जारी किया है, यहाँ तो आपको लिस्ट देखने को मिल जाएगी, नहीं तो आप जो है कि अपने जाति प्रमाण पत्र पर देखेंगे तो वहां पर किसने जारी किया है उसकी डिटेल आपको वहां पर देखने को मिल जाएगी। डेट आपको जो इस कैलेंडर के माध्यम से फिल करना है, आप अपने अकॉर्डिंग जो इसे डेट को फिल कर देंगे इस तरीके से। और यहाँ पे जो इसका सर्टिफिकेट नंबर है, यहाँ पे देखिए दोनों दो पूछा गया, एक तो सर्टिफिकेट नंबर, एक एप्लीकेशन नंबर। तो सर्टिफिकेट नंबर में आपको भरना है प्रमाण पत्र क्रमांक, जो दूसरा लाइन है। और यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन नंबर जो आपको आवेदक क्रमांक है, तो आप इसमें जो कि फिल कर देंगे। क्या आप स्वतंत्रता सेनानी के आश्रित हैं? अगर हैं तो यस या नो कर देंगे। अगर यस करते हैं तो उसकी डिटेल आपको देखिए नीचे प्रोवाइड करनी पड़ेगी, अगर नहीं है तो सिंपली आप यहाँ पे नो कर देंगे। क्या आप उत्तर प्रदेश राज्य सरकार के कर्मचारी हैं और आपके पास आवश्यक प्रमाण पत्र हैं तो आप यहाँ पे यस कर सकते हैं, है तो नहीं है तो सिंपली आप यहाँ पे नो कर देंगे। क्या आपने होमगार्ड के न्यूनतम 3 वर्ष की सेवा की है तो यहाँ पे की है तो यस करेंगे, अन्यथा यहाँ पे नो कर देंगे। क्या आप भूतपूर्व सैनिक हैं? यस या नो में आप आंसर कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे जैसे इस तरीके से यस करते हैं तो आपको यहाँ पे डिटेल आपको प्रोवाइड करनी होगी, जो कि आपके प्रमाण पत्र पर देखने को मिल जाएगा। नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे देखिए शैक्षिक क्वालिफिकेशन आपको बताना है, शैक्षिक योग्यता। अब यहाँ पे क्लास टेंथ, तो यहाँ पे अपने बोर्ड का नेम जो कि आप फिल कर देंगे, जो भी आपका बोर्ड है उसे फिल कर देंगे। कब आपने पास किया था, तो इस कैलेंडर के माध्यम से आप जो कि अपने डेट को जो कि फिल कर देंगे। डन। यहाँ पे देखिए मंथ और ईयर ले रहा है, डेट नहीं ले रहा है, मंथ और ईयर, इसे अब ध्यान देंगे। अब यहाँ पे कब आप पास हैं तो पास सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे रोल नंबर, तो आप जो कि अपने मार्कशीट पे देख के रोल नंबर को फिल कर देंगे। अब यहाँ पे आपसे पूछा गया है प्रमाण पत्र या अंक पत्र क्रमांक, यहाँ पे सर्टिफिकेट नंबर और सीरियल, मार्कशीट सीरियल नंबर, दोनों में से आप सिर्फ एक देंगे, इसे आप ध्यान से रखिएगा। जैसे हम मार्कशीट सीरियल नंबर जैसे फिल कर देते हैं इस तरीके से, सिर्फ इसमें एक, ऐसा नहीं कि आप दूसरा जैसे स्पेशल कैरेक्टर लगा के दूसरा फिल करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको रेड आने लगेगा। तो इस तरीके से दोनों में से सिर्फ एक फिल करेंगे, इस तरीके आप ध्यान दीजिएगा। तो या तो आप प्रमाण पत्र संख्या भरें या तो अंक प्रमाण पत्र क्रमांक भरें, दोनों में से एक फिल कर दीजिएगा, उससे कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे देखिए इंटरमीडिएट में आप अपने बोर्ड का नेम जो कि फिल कर देंगे। बोर्ड का नेम फिल करने के बाद आप कैलेंडर के माध्यम से कब आपने पास किया था उसे जो कि फिल कर देंगे। फिल करने के बाद यहाँ पे पास सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे जो आपके क्लास ट्वेल्थ का रोल नंबर है आप जो कि उसे फिल कर देंगे। यहाँ पे आप दोनों, फिर वही बात है कि आप सर्टिफिकेट देना चाहते हैं या मार्कशीट सीरियल नंबर, तो दोनों में से आप एक देना चाहते हैं, आप दोनों में से एक फिल कर देंगे। इस तरह अगर आपके पास डोएक्स या नाइलेट्स ओ लेवल सर्टिफिकेट है तो आप यहाँ पे यस या नो कर सकते हैं। अगर नहीं है तो सिंपली नो कर दीजिएगा, अगर है तो आप यहाँ पे यस करेंगे तो उसकी डिटेल आपको यहाँ पे प्रोवाइड करनी होगी। यहाँ पे आप देखिए आपसे पूछा गया है क्या आपने दो साल की न्यूनतम अवधि के लिए प्रादेशिक सेना में काम किया है, तो आप यहाँ पे यस या नो कर सकते हैं। नहीं किया तो नो कर देंगे, कार्य किया तो उसकी डिटेल आगे प्रोवाइड करेंगे यस करके। अगर आपके पास यहाँ पे एनसीसी जिसे राष्ट्रीय क्रेडिट कोर बोला जाता है, अगर आपके पास बी प्रमाण पत्र है तो आप यहाँ पे यस करेंगे, अगर नहीं तो सिंपली आप यहाँ पे नो कर देंगे। नीचे स्क्रॉल करेंगे, एड्रेस डिटेल को आपको फिल करना है। एड्रेस लाइन फर्स्ट में अगर आपका एरिया नंबर है तो उसे फिल कर देंगे, हाउस नंबर आप उसे फिल कर देंगे, अगर रूम नंबर है तो आप इस तरीके से रूम नंबर आप जो है कि फिल कर देंगे। फिल करने के बाद एड्रेस लाइन टू में अपना विलेज है तो विलेज फिल करेंगे, पोस्ट है तो पोस्ट फिल कर देंगे अपने आधार कार्ड के अकॉर्डिंग। यहाँ पे अपने देखिए विलेज का नेम भी आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं, अगर आपका विलेज है तो उसे फिल करेंगे। यहाँ पे देखिए आपसे पूछा गया है कि आपका स्टेट कौन सा है, तो उत्तर प्रदेश से हम अप्लाई कर रहे हैं तो उत्तर प्रदेश सेलेक्ट कर लेंगे। डिस्ट्रिक्ट, जिस भी डिस्ट्रिक्ट से आप बिलोंग कर रहे हैं उसे जो कि आप सेलेक्ट कर लेंगे। पिन कोड को यहाँ पे देखिए इस तरीके से फिल कर देंगे। फिल करने के बाद अगर आपका प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दोनों सेम है तो आप यहाँ पे देखिए इस तरीके से चेक मार्क कर देंगे, अन्यथा आप अलग अलग भी फिल कर सकते हैं। उसके बाद देखिए प्रीव्यू एंड सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करते हैं आपको देखिए प्रिंट प्रीव्यू देखने को मिल जाएगा, जो आपका प्राइमरी स्टेज है। तो ऊपर इसके ऊपर देखेंगे तो आपको जो है कि प्रिंट प्रीव्यू पेज देखने को मिल जाएगा। चीज़ों को अच्छे तरीके से मिला लेंगे, फॉर्म में किसी भी प्रकार की कोई त्रुटि न हो। यहाँ पे देखिए डिक्लेरेशन का ऑप्शन है, सारे ऑप्शन को जो कि आप चेक मार्क कर देंगे। अगर आपको कोई त्रुटि लगती है तो यहाँ पे देखिए एडिट रिकॉर्ड प्राइमरी स्टेज पे आप क्लिक करके उसे जो कोई करेक्शन कर सकते हैं। अगर सारा डाटा ठीक है तो आप यहाँ पे जो देखिए कैप्चर कोड इस तरीके से फिल कर देंगे। Submit and next OTP activation वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर भी मिल जाएगा और उसके बाद आपके नंबर पे आपको जो है एक्टिवेशन कोड प्राप्त हो जाएगा। देखिए एक्टिवेशन कोड प्राप्त होने में थोड़ा समय भी लग रहा है, सर्वर प्रॉब्लम है तो थोड़ा सा इंतजार आप। जैसे ही आप प्राइमरी स्टेट को कंफर्म करते हैं तो आपका देखिए रजिस्ट्रेशन स्टेटस आपको देखने को मिल जाएगा। आपका नेम यहाँ पे शो करेगा। यहाँ पे देखिए your registration number आपको यहाँ पे देखिए प्राप्त हो जाएगा और रजिस्ट्रेशन नंबर के साथ ही आपको एक्टिवेशन कोड भी जो कि चार अंकों का होता है वो आपके मोबाइल नंबर पे आपको प्राप्त हो जाएगा। और उसके बाद देखिए एक्टिवेट थ्रू ओटीपी इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। हमें एक्टिवेशन कोड देखिए प्राप्त हो चुका है। यहाँ पे जो आपको रजिस्ट्रेशन नंबर प्राप्त हुआ तो उसे फिल करेंगे। इस कैलेंडर के माध्यम से अपना डेट ऑफ बर्थ फिल कर देंगे। ओटीपी जो आपको एक्टिवेशन कोड प्राप्त हुआ उसे जो कि चार अंकों का उसे जो कि इस तरीके से फिल कर देंगे। कैप्चर कोड को फिल करेंगे, एक्टिवेट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप एक्टिवेशन कोड डाल के फिल करेंगे तो यहाँ पे देखिए your registration he activated, तो आपका रजिस्ट्रेशन जो है एक्टिवेट हो चुका है। अब यहाँ से जो है कि आप फॉर्म को जो है कि लॉगिन करेंगे। जैसे इसे ओके करते हैं तो यहाँ पे देखिए आपको लॉगिन का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे फिर से रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करेंगे, डेट ऑफ बर्थ फिल करेंगे, कैप्चर कोड को इसमें फिल करेंगे और लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप फॉर्म को लॉगिन करते हैं आपको नेक्स्ट स्टेप में पेमेंट कंप्लीट करना है और यहाँ पे देखिए आप सभी कैटेगरी के लिए चार सौ रुपये पेमेंट फीस करनी है। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट नोट दिया गया है, यदि आपने पहले ही भुगतान कर लिया है, अगर आप जैसे फॉर्म फिल कर रहे हैं और उसको पेमेंट कर दिया और किसी कारणवश आपका जो पेमेंट फंस जाता है या फेल्ड हो जाता है और आपके अकाउंट से जो पेमेंट कट जाता है तो आपको जो है कि दो दिन का इंतजार करना है। दो क्या आप तीन दिन का इंतजार कर लीजिएगा, दोबारा पेमेंट मत कीजिएगा, क्योंकि ये फीस जो है कि रिफंड नहीं होगी, क्योंकि जैसे ही बैंक का सॉफ्टवेयर अपडेट होगा तो आपकी पेमेंट जो है कि यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगी। इस चीज़ का आप थोड़ा ध्यान दीजिएगा कि फॉर्म पेमेंट करने के बाद अगर किसी कारण से आपका फंस जाता है पेमेंट तो आप दो तीन दिन का इंतजार कर लेंगे। आपकी भुगतान की स्थिति अभी भी लंबित है तो कृपया भुगतान सत्यापन के लिए दो दिन की इस चीज़ का आप ध्यान देंगे। अब यहाँ पे देखिए हमें पेमेंट कंप्लीट करना है तो पे नाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब नेक्स्ट स्टेप में देखिए हमें पेमेंट पेज पे जो है रिडायरेक्ट कर दिया गया है। यहाँ पे सिर्फ आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, या तो आप नेट बैंकिंग से कीजिए या तो फिर आप यूपीआई या गूगल पे, फ़ोन पे से भी आप कर सकते हैं। तो सबसे ईजी आपके लिए ऑप्शन यही है कि आप इस वाले सेकेंड वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए आप इंटर यूपीआई आईडी से भी कर सकते हैं। यूपीआई जैसे इसे चेक मार्क करेंगे तो आप यहाँ पे अपनी यूपीआई आईडी डाल के वैलिडेट करके आपके नंबर पे जो है कि फ़ोन पे या गूगल पे पे लिंक आ जाएगा, वहाँ से पेमेंट कीजिए। या आप यहाँ पे देखिए यूपीआई क्यूआर कोड, इसे आप जनरेट करके भी स्कैन कर दीजिए फ़ोन पे से और उसे जो पे कर दीजिए। तो हम अपना पेमेंट जो है यहाँ से कंप्लीट कर लेते हैं। जैसे ही आप पेमेंट कंप्लीट करते हैं आपको देखिए नेक्स्ट पेज पे रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा, जहां पे आपको फोटो अपलोड करना है। फोटो आपका देखिए जेपीजी, जेपीईजी, पीएनजी फाइल में रहना चाहिए 20 के बी से 50 के बीच के बीच में। देखिए चूज फाइल पे क्लिक करेंगे और उसके बाद अपलोड कर देंगे तो आपका फोटो यहाँ पे आपको दिखने लगेगा। सेम सिग्नेचर की बात करेंगे 5 के बी से 20 के बी के बीच। वहीं देखिए क्लास टेंथ की मार्कशीट आपको अपलोड करनी है 20 के बी से 100 के बीच के बीच। चूज फाइल पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपनी फाइल को जो कि अपलोड कर लेंगे। देखिए यहाँ पे पीडीएफ नहीं है, आपको जेपीजी, जेपीईजी, पीएनजी फाइल में आप अपलोड करेंगे, पीडीएफ नहीं अपलोड करना है, इस चीज का आप ध्यान देंगे। यहाँ पे क्लास ट्वेल्थ की मार्कशीट आपको अपलोड करनी है 20 के बी से 100 के बी के बीच में। वहीं जैसे जिस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं, जैसे S C, S T, E W S या ओबीसी, तो आप यहाँ पे अपना जाति प्रमाण पत्र जो कि आपका यूपी का जो जाति प्रमाण पत्र है, मूल निवास प्रमाण पत्र है, जाति प्रमाण पत्र, उसे जो आप चूज फाइल पे क्लिक करके अपलोड करेंगे। वहीं निवास प्रमाण पत्र जो यूपी का आपका निवास है, डोमिसाइल, उसे आप चूज फाइल पे क्लिक करके आप उसे अपलोड कर लेंगे। हमने सारे डॉक्यूमेंट को अपलोड कर लिया है। यहाँ पे देखिए आपको फोटो देखने को मिल जाएगा, सिग्नेचर देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे जो हमने डॉक्यूमेंट अपलोड किए थे, जैसे क्लास टेंथ की मार्कशीट अपलोड की थी, तो वो 90 से 100 केबी के बीच में, 90 से अगर 100 केबी के बीच में अगर आप डॉक्यूमेंट स्कैन करके अपलोड करते हैं तो बिल्कुल विजिबल रहेगा, चीज़ें जो कि अच्छे तरीके से दिखेंगी। हो सकता है सिलेक्शन होने के बाद इसका प्रिंट निकालना पड़ गया तो दिक्कत हो जाती है, वहाँ पे कोई चीज़ें मेंशन नहीं होती हैं। अगर आप 60 के बी 70 के बी बनाते हैं तो उसमें चीज़ें दिखती नहीं हैं। तो यहाँ पे देखिए इंटरमीडिएट का जो कि हमने डॉक्यूमेंट अपलोड कर दिया है, यहाँ पे देखिए सारे ऑप्शन जो कि ग्रीन टिक है, हमारा सारा डॉक्यूमेंट अपलोड है। अब यहाँ पे देखिए final submit and next print application वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। हमारा फॉर्म देखिए फाइनल सबमिट हो चुका है। यहाँ पे हमें नेम देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए प्रिंट एप्लीकेशन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपना प्रिंट सेव करके रख सकते हैं फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। जानकारी अच्छी लगी हो तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप जो है कि कमेंट करें। थैंक यू दोस्तों।